हाय एवरीवन, आज की पर्टिकुलर वीडियो में बात करने वाले हैं कि एसएसबी का प्रिपरेशन टिप्स मैं यहाँ पे प्रोवाइड करने वाली हूँ, जिससे आप एसएसबी को अगर आप फेस करते हो तो आपको वहाँ पे कोई भी प्रॉब्लम इशू नहीं होगा। और इसका प्रिपरेशन कैसे करना है स्टार्टिंग से लेकर अंत तक का वीडियो देखिएगा, जैसे आप इसको कंप्लीट करने से आप अपना एसएसबी को क्रैक कर सकते हैं। चाहे आप वो नेवल हो, आर्मी हो या एयरफोर्स, कोई भी एसएसबी में आप जा रहे हो तो इस टिप्स को आप जान के जाइएगा। मैं हूं Jyoti from zero to placement. यहाँ पे हर एक चीज़ों का अपडेट्स दिया जाता है। मोर अपडेट्स के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। Important tips for SSB interview के लिए क्या है वो ध्यान देते हैं। पहले सबसे पहला चीज़ कि ssb interview के बारे में आप लोग को पहले सही से जानकारी ले लेना चाहिए। अगर आप कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम दे दी हो, ssb interview फेस करना है उसके बाद, तो आपको मिनिमम इंटरव्यू एग्ज़ाम के बाद ही आपका इसके प्रिपरेशन का तैयारी स्टार्ट कर देना है। अगर don't worry, अगर अभी भी आपने नहीं किया है तो अब से आप स्टार्ट करिए प्रिपरेशन को कंटिन्यू रखने के लिए। ssb interview का फाइव डेज इंटरव्यू चलता है। इसके बारे में अगर आपको डिटेल में जानकारी चाहिए तो आप हमारे ये वीडियो को चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पे हर एक पॉइंट्स बताया गया स्टेप बाय स्टेप, क्या फाइव डेज का इंटरव्यू में क्या क्या वहाँ पे पूछा जाता है। अगर समहाउ आपको यहाँ का सेंटर बोर्ड या फिर इंटरव्यू में क्या चाहिए, अगर इसके बारे में जानकारी तो आप इस वीडियो को भी चेकआउट कर सकते हैं। तो चलिए अब हम लोग टिप्स के बारे में बात करते हैं। तो पहला चीज़ है कि know your SSB test and procedure full detail. आपको सबसे पहला चीज़ है कि एसएसबी का टेस्ट का पूरा फुल डिटेल पे जानकारी होना चाहिए। साथ में अगर आपको नहीं जानकारी है तो आप हमारा पहला वीडियो चेकआउट कर सकते हैं, फाइव डेज प्रोसेस, उसमें आपको पूरा बता दिया जाएगा सिलेबस एसएसबी में क्या होता है। नेक्स्ट है कि आपको जो टेस्ट वहाँ पे लिया जाता है उसको आपको यहाँ पे घर पे कंटिन्यूअसली प्रैक्टिस करते रहना होगा टेस्ट वाइज, तभी आप वहाँ पे जब एसएसबी फेस करोगे तो वहाँ का जो टेस्ट है आप क्रॉस करके फर्स्ट डे को क्वालिफाई करके सेकेंड डे स्टे कर सकते हैं। नेक्स्ट है कि आपको don't ignore your current affair, आपको करंट अफेयर से दूर नहीं, करंट अफेयर को अपडेट करते रहिएगा। आप अपने आप पे रोज न्यूज़पेपर पढ़िए, न्यूज़ नहीं तो न्यूज़ चैनल देखिए, चेकआउट उसे भी करते रहिएगा। नेक्स्ट है कि आपको डिटेल नॉलेज होना चाहिए आपके सब्जेक्ट के ऊपर, जिससे आप मास्टर डिग्री की हो या फिर ग्रेजुएशन की हो या बीटेक, बीई, एमसी कुछ भी अपने डिग्री लिया उसका कुछ भी नॉलेज हो तो आपको ध्यान से रखना है। साथ में बेसिक नॉलेज भी आपको रखना है इस सारे सब्जेक्ट्स के। नेक्स्ट है कि आपका जो एकेडमिक नॉलेज है या टेक्निकल नॉलेज है या स्कूल के बारे में या टीचर्स के बारे में भी आपको अपना माइंड को रिफ्रेश करके रखना है, क्योंकि इसके ऊपर भी क्वेश्चंस आते हैं। नेक्स्ट है कि आपको अपना स्टेट के बारे में, अपना टाउन के बारे में, अपने लोकेलिटी के बारे में जानकारी अच्छे से रखना होगा, क्योंकि वो लोग कोई भी सवाल या क्वेश्चंस आपसे पूछ सकते हैं आपके स्टेट के बारे में या आपके स्टेट के फेवरेट डिश क्या है, वहाँ पे आपको क्या चीज़ पसंद है, ऐसे क्वेश्चंस आपको यहाँ पे दिखने मिलेंगे।
नेक्स्ट है इस प्रिपरेशन का कि आपको यहाँ पे aware of your climate climate के बारे में आपको अच्छे से जानकारी होना चाहिए। टाइम मैनेजमेंट अकॉर्डिंगली आपको प्रैक्टिसिंग करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे फिजिकल स्ट्रेंथ बहुत इंपॉर्टेंट काम करता है। नेक्स्ट है कि be honest, simple and be yourself. आपको हर से अपने आप जैसे हो वैसे ही वहाँ पे शो करो, ओवर कॉन्फिडेंट मत शो करो। साथ में एक्स्ट्रा मार्क्स, मतलब होता है ना, फेस आपका कुछ है बट आप एक्सप्रेशन कुछ और दे रहे हो, ये ही आपका एसएसबी डिस्क्वालीफाई कर सकता है। तो आप जैसे हो वैसे वहाँ पे फेस कर दो। नेक्स्ट है कि आपको अपने कॉन्फिडेंट को डेवलप करो, वहाँ कॉन्फिडेंट नेशन आपको शो करना है। चाहे आपको कहीं भी आप पहुँच जाते हो वहाँ पे अपना सारा काम या ऑर्गेनाइज करो या डिसऑर्गेनाइज, सारे चीज़ को आपको अच्छे से करना है। नेक्स्ट है maintain your physical fitness, this is a last. Physical fitness आपका ध्यान होना चाहिए क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल काम करता है आपको इसी इंटरव्यू को क्रॉस करने के लिए, क्योंकि आपका जब जीटीओ टेस्ट होता है आपका फिजिकल फिटनेस वहाँ पे चेकआउट अच्छे से हो जाता है। तो that's all for today. More updates के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा। अगर आपको कुछ और भी डाउट है तो आप हमें पूछ सकते हैं। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच.